Hello Friends, उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं शशि daawatedost में आप सबका स्वागत करती हूँ और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए जो है badam katli की recipe, क्योंकि फेस्टिवल के समय में अक्सर ऐसा होता है कि मिठाइयाँ जो तैयार की जाती है बहुत ही मिलावटी और अनहाइजीनिक तरीके से बनती है। तो और उसके प्राइस भी जो है खासकर त्योहारों के दिन में डबल से भी ज़्यादा हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में आप प्रसाद के लिए या खुद के लिए घर पे जो है आप आसानी से जो है ये मिठाई आप बना सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे badam katli. तो चलिए रेसिपी कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप जो है आलमंड्स ले रखा है और इसको जो है सबसे पहले जो है मिठाई बनाने के लिए इसको सबसे पहले तैयार करना है। तो यहाँ पे जो है मैंने पहले से ही बर्तन में जो है पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है। पानी बॉईल हो गया और हमने यहाँ पे एक कप जो है बादाम को डाल दिया इसके अंदर और हमने गैस फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। गैस फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद से इसे ढक देना है। ढक के जो है करीब इसे पंद्रह से बीस मिनट या हाफ एन हाफ आवर जो है आप इसे ढक के रख दीजिए और उसके बाद से जो है ठंडा होने दीजिए। और उसके बाद से जो है इस तरह से होने के बाद उसके बाद इसके जो छिलके हैं उसे हमें निकाल लेना है। तो ये चूँकि गर्म पानी में जो है इसके छिलके नर्म हो जाते हैं, बादाम हार्ड है बट इसके छिलके जो है नर्म हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो हम जो है अब आसानी से जो है इसके छिलके को जो है निकाल सकते हैं बादाम से। तो सारे जो है बादाम के छिलके हम पहले निकाल लेंगे। इस तरह से सारे बादाम के मैंने छिलके निकाल लिए हैं। अब इसको जो है नॉर्मल पानी से जो है एक बार वॉश करना चाहे तो आप वॉश कर सकते हैं, लेकिन छिलके के बाद वो साफ़ ही है। तो अब इसमें हम पानी डाल के जो है करीब दो से तीन घंटा जो है इसे हम सोक करके रख देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप ओवरनाइट सोक करके भी रख देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितना सॉफ्ट होगा उतना अच्छा जो है हमारा जो है badam katli तैयार होगा। तो ये अच्छे से जो है सोक हो चुका है, अच्छे से फूल चुका है। तो अब इसे हम ब्लेंडर जार में डालेंगे और इसे जो है ये जल्दी आसानी से एक बार में पीसता नहीं है, चाहे कितना भी अच्छा ग्राइंडिंग जार हो वो एक बार में नहीं पीसता है। तो इसे जो है हम पहले थोड़ा सा जो है पानी ऐड करके जो है हम पहले थोड़ा सा एक बार चलाएंगे और उसके बाद से ज़रूरत पड़ी तो थोड़ा हम और पानी डाल देंगे, या पानी की जगह पे आप एक काम और कर सकते हैं कि आप दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे दूध यूज़ नहीं किया है, पानी ही यूज़ किया है। तो इस तरह का टेक्सचर जो है पहली बार में चला है। तो अभी अच्छे, अभी भी ये दरदरा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के जो है इसे एक बार जो है हम और अच्छे से जो है फाइन पेस्ट बनाएंगे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बहुत जल्दी आसानी से ये बन जाता है, कोई लंबा प्रोसेस नहीं है। बस इसको पीसने का काम, इसको रेडी करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा और पानी डाला है और पानी डाल के जो हम एक बार और इसे जो है अच्छे से पीस लेंगे। और ये जो है फाइनली जो है हमारा मिक्सचर जो है बादाम का बिल्कुल तैयार है, परफेक्ट है। और आपको मैं इस तरह से फिंगर से आपको दिखा रही हूँ, तो इस तरह से आप देखेंगे तो बिल्कुल इसी तरह का टेक्सचर जो है बादाम में आएगा।
आप इसको थिक करने के लिए या फिर इसके स्वाद को अगर आप बढ़ाना चाहें तो आप थोड़ा सा जो है मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर यूज़ नहीं किया है। बिल्कुल सिंपल तरीके से जो है ये मिठाई बनाया है और बहुत ही टेस्टी ये मिठाई बनी थी। तो यहाँ पे जो है आधा कप जो है हमने चीनी लिया है और वन फोर्थ कप जो है पानी लिया है। तो हमने बादाम एक कप लिया है और आधा कप चीनी और वन फोर्थ कप जो है पानी डाला है और थोड़ा सा केसर के धागे डाल के जो है इसे हम चलाएंगे और चीनी को जो है मेल्ट कर लेंगे। पानी इसमें कम ही डालेंगे क्योंकि हमें इसे अल्टीमेट जो है हमने मिक्सर जो तैयार किया बादाम का उसे चलाते चलाते हमें पकाना है और गाढ़ा करना है। और katli की खासियत ये होती है कि ये बहुत ज़्यादा मीठा नहीं होता है, हल्का मीठा होता है, लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट ये लगता है खाने में। तो आज जो है आपने काजू katli और और भी बहुत सारी बर्फ़ी वगैरह खाए होंगे, लेकिन ये badam katli है, थोड़ा उनसे अलग टेस्ट इसका आपको लगेगा। तो ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो अब जो है मिक्सर को जो है हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे मीडियम लो फ्लेम पे जो है ना कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे चारों तरफ से। और इसे तब तक हमें पकाना है कि जब तक कि मतलब इसका जो टेक्सचर जो है गाढ़ा ना हो जाए और एक अच्छा सा जो है डो का फॉर्म ना ले ले। तो इसी तरह चलाते चलाते जो है करीब इस प्रोसेस को करने में मुझे पंद्रह से बीस मिनट लगे। मीडियम हाई फ्लेम का यूज़ करते हुए इस तरह से मैंने गाढ़ा कर लिया है। और इसके बाद से जो है यहाँ पे मैं एक टीस्पून घी डाल रही हूँ ताकि ये बहुत ही थोड़ा सा चिकना हो जाए और भी मिठाई का जो शेप है वो भी प्रॉपर आए, थोड़ा टेस्ट भी इन्हेंस हो जाएगा। और चीनी इसमें दोस्तों आप अगर साफ़ सुथरा लेंगे ना तो जो katli का कलर है ना वो डल नहीं होगा, मतलब वाइट बिल्कुल अच्छा सा कलर भी अच्छा आता है। तो चीनी जो है इसमें साफ़ सुथरा यूज़ करेंगे तो अच्छा है, क्योंकि बहुत सारी चीनी में थोड़ा थोड़े डस्ट होते हैं जिसकी वजह से जो है मिठाई का कलर जो है थोड़ा सा डल हो जाता है, डार्क हो जाता है। तो इस तरह से बिल्कुल देखिए फॉर्म एकदम डो फॉर्म में आ गया है और बहुत अच्छे से पक गया है। तो अब आप बोलेंगे कि ये कैसे तैयार हुआ है, ये कितना तैयार हुआ है, कितना तैयार करना है। तो इस तरह से आप थोड़ा सा पोर्शन लेके गोले बनाकर देखेंगे, अगर गोले बन जाता है तो इसका मतलब कि हमारा डो जो है बिल्कुल तैयार हो, हो चुका है। तो बिल्कुल चिपचिपा जो है ये होने लगता है धीरे धीरे, उसके बाद से ये डो फॉर्म में आ जाता है और जब गोले बना के देखेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। तो अब जो है मैंने थोड़ा सा जो है वुड पे जो है थोड़ा सा घी का ग्रीसिंग कर दिया है और इसको जो है फैला के रख दिया है ताकि जो है इसको बिल्कुल कम्प्लीटली जो है हमें थोड़ा ठंडा करना है। तो इस तरह से फैला के रख देंगे कि जल्दी से जो है ये ठंडा हो जाए मिक्सचर। और ये ठंडा हो चुका है तो हाथों में जो है मैंने थोड़ा सा जो है घी लगाया है और घी लगाते हुए जो है इसे हम अच्छे से एक बार पहले मिक्स कर लेंगे।
और यहाँ पे जो है आप बटर पेपर या नॉर्मल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बटर पेपर यूज़ कर रही हूँ जो केक वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। तो उसमें थोड़ा सा ग्रीस करके इस तरह से इसे फैला देंगे और दूसरे साइड से बटर पेपर डाल के उसके ऊपर जो है हम बेलन की मदद से जो है इसे बेल लेंगे। चारों तरफ से घुमाते हुए जो है इसे हमें बेल लेना है। करीब हाफ इंची के करीब इतना थिकनेस जो है इसका katli का होता है। और अगर आप चाहें तो मोटा भी रख सकते हैं। तो सबसे पहले जो है किनारे, चूँकि katli का शेप अच्छा निकालने के लिए जो है तो किनारे वाले साइड्स को जो है हम निकाल देंगे और उसे बाद में फिर हम दोबारा यूज़ कर लेंगे, दोबारा हम फिर उससे मिठाई का शेप जो है बना लेंगे। तो इस तरह से करके मैंने चाकू की मदद से, आप चाहे तो पिज़्ज़ा कटर का भी यूज़ करते हुए ये कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने चाकू का यूज़ करते हुए जो है घर में एक स्वादिष्ट मिठाई जो है घर में तैयार हो गया। तो इस तरह से हम इसको शेप में काट लेंगे। नॉर्मली इसी शेप में जो है काजू katli वगैरह मिलता है, तो इसलिए मैंने ये शेप को चुन चुना है। आप चाहे तो स्क्वायर शेप में भी इसे जो है काट सकते हैं। और कुछ देर के बाद जो है फ्रेंड्स ये आप इसे यूज़ करेंगे खाने के लिए या प्रसाद के लिए, तो ये ड्राई होने के बाद और जो है थोड़ा ड्राई हो जाएगा, मतलब सॉफ्ट सॉफ्ट अभी है, थोड़ी देर के बाद जो है ये ड्राई फॉर्म में आ जाता है। तो काफ़ी अच्छा लगता है ये खाने में। तो ये जो है मैंने इसके ऊपर जो है चांदी का वर्क थोड़ा सा लगा दिया, थोड़ा सा फेस्टिवल है उसके लिए, तो ये ऑप्शनल है। तो आई होप गाइज़ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आने पे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, stay safe, stay happy.